हेलो फ्रेंट्स मैं प्रदीप सर्मा आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टेकनलोजिप तो फ्रेंट्स दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और दो दिन पहले ही EPFO की तरफ से एक अपडेट आया था यू एन पोर्टल पर अपडेट यह था कि EPFO ने जो है करमचाले बहुशे नीदी संक्ठन ने एक नया ओप्शन नया फीचर एड़ कर दिया था यू एन पोर्टल पर जिससे कि अगर आपका जो पीएफ अकाउंट है पीएफ मेंबर आईडी है उस पर डेट ओफ एग्जिट मेंचन नहीं है तो वो अब आप खुद से अपडेट खुद से मेंचन कर सकते हो देट ओफ एग्जिट पहले यह ओप्शन नहीं था पहले जो था कंपनी पर यानि की इम्प्लोयर पर निर्बर रहना पड़ता था बट अब आपको आपकी जो company है आपका जो employer है उसकी जरूरत नहीं है आप खुद से ही UAN Portal पर login करके जो है date of exit mention कर सकते हो, date of exit mark कर सकते हो, date of exit जो है update कर सकते हो, ठीक है, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो उपर आई बटन में मैंने link दे दिया है, और वीडियो के description में मैंने link दे दिया है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, तो friends वो जो मैंने video बनाई थी, उस पर आप सब भाई लोगों का इतना अच्छा response मिला, इतना अच्छा प्यार मिला, और मेरे को comment करके जो मेरे को बताया, और जब मैंने comment पड़े तो मेरा दिल खुस हो गया, आपके comment देखे कि मेरे को really मैं किस तरह से आप मेरे को offset करते हो, कि इस तरह से जो है मैं video बनाता हूँ, उस पर आप response करते हो, तो आप सब भाई लोगों का ठह दिल से शुक्रिया, आप अपने इतना प्यार दिखाते हो, इतने अच्छे comment करते हो, मेरे को बताते हो कि मेरे video कैसी लग रही है, ठीक है, तो देखे date of exit का यह जो नया feature EPFO ने दो response भी मिला, और मेरे को काभी सारे comment भी मिले, काभी सारे भाई लोग मेरे को बोर्ड रहे थे कि भाई, जब हम date of exit mention करने जा रहे हैं, तो वहां पर अब एक message आ रहा है, उसके आगे process होता ही नहीं है, और वो message यह है कि processing your request please wait, processing your request please wait, और आदा एक घंटा, दो घंटा wait करने के बाद भी, यह जो है message यही आता रहता है, आगे process नहीं होता, तो देखे, EPFO ने date of exit का जो option था, अभी दो दिन पहले ही add किया है, पहले यह option नहीं था, यह पहले यह feature नहीं था, UA in portal पर, तो यह देखे, काफी सारे जो इसका दो तीन कारण हो सकते हैं, आपको बता देता हू सबसे पहले तो कारण यह हो सकता है, कि भाई, EPFO ने यह जो feature add किया है, इस पर कुछ अभी latest नय feature आया है, तो इस पर कुछ technical issue भी हो सकता है, जो आने वाले 2-3 दिन में, 2-4 दिन में ठीक हो सकता है, ठीक है, पहला तो कारण यह हो सकता है, दूसरा कारण यह हो सकता है, कि जो तो अगर आप जो मान सकते हो कम से कम एक क्रोड जो है पीएफ अकाउंट होल्डर ऐसे होंगे पूरे देश में जिनका डेट ओफ एक्जिट मैंशन नहीं होगा तो जैसे ही ये फीचर एड किया ये ओप्शन आया यू एन पोर्टल पर तो सभी लोग जो है अपनी डेट ओफ थोड़ा प्रोसेस जो है वो शिलो हो गया होगा तो आने वाले टाइम में ये हो सकते है ठीक है तो ये दो कारण हो सकते है टेकनिकल इसू भी हो सकते है और जो है काफी सारे लोग जो है इस पर कर रहे है काम अपनी डेट ओफ एक्जिट मैंसन कर रहे तो उसे वज़े से सा बावजूद भी अगर आप 4-5 दिन तक वेट करते हैं उसके बावजूद भी आपको यही शेम ही एरर आता है तो आप जो EPFO का जो गिर्वेंस पोर्टल है वहाँ पर जा कि आप कर सकते हैं EPFO को बता सकते हैं कि भाई जो आपने डेट ओफ एकजिट का फीचर एड क्या था उस पर जो है मैसिज आ रहा है प्रोसेसिंग यूर रिक्वेस्ट प्लीज विट इसके आगे भड़ी नीरा ठीक है बाकी मैं आपको एक एडवाईज दूगा कि अगर आप जो है अ लोगिन कर रहे होंगे इस वेबसेट पे और काफी सारे हिट आ रहे होंगे तो इस वज़े से यह साइट थोड़ी स्लो होगी होगी तो आप सुबह अर्ली मॉर्निंग छे साथ बजे जो ओफिस का टाइम नहीं रहता तब जाके आप एक बार कोशिश कीजे या फिर रात को आठ नो बजे के बाद मैं आपको एक गाइड कर रहा हूं आपको एक information दे रहा हूं साहिद हो सकता है आपकी date of exit जो है proper mention हो जाए आपको यह error देखने को ना मिले तो सुबह जो है साथ आठ बजे से पहले एक बार ट्राई कर लिजे और रात को जो है नो आठ नो बजे के ब आठ बार ट्राई कर लिजे तो साहिद आपकी जो है date of exit जो है वह update हो जाए mention हो जाए तो यह एक update था आपके साथ कि आप थोड़ा सा wait कर लिजे एप फो इस पर साहिद अभी काम कर रहा हूं क्योंकि नया फीचर आया था नया option एड किया है यू-e-n portal पे एक दो दिन में य मिलता हो आपके साथ एक और लेटेस टेकनिकल हेलफ और वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल रखे का बबाए टेक केर